हेलो बच्चों, स्वागत है एक नई वीडियो में। यहाँ पर देखिए कक्षा नवी का जो इंग्लिश का पेपर होने वाला है हाफ ईयरली का, उसका मैं पेपर लेकर आ चुका हूँ। बच्चों सभी क्वेश्चन के आंसर देखेंगे, एक एक क्वेश्चन के आंसर हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। ये आपका इंग्लिश का सेट वन है, आपके हर पेपर के सेट दो पूछे जाएंगे। तो हमको आप सबसे पहले ये बताइएगा आपका कौन सा ज़िला है, उसके अकॉर्डिंग क्या है यहाँ पर सेट पेपर आपके आने वाले हैं। इससे पहले वीडियो में मैंने आपको बता दिया था, अगर आपने वीडियो में नहीं बताया तो मैंने टेलीग्राम पर वो चीज़ अपडेट कर दी थी कि आपके इस वर्ष दो सेट पेपर बनने वाले हैं। तो अगर आपने अभी तक आपने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो वहाँ पर ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर हम छोटी बड़ी अपडेट देते रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बच्चों जो आपका पेपर आने वाला है वो आपका है पचहत्तर अंक का, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं। यहाँ पर पहला क्वेश्चन दिया गया है, यहाँ पर देखिए बच्चों एक पैसेज दिया गया है आपको। यहाँ पर मैंने आपको आंसर आंसर बताए हैं। ये पैसेज आपको कहाँ मिलेगा ये भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। सबसे पहले देखिएगा, अगर आपने वो वाली वीडियो नहीं देखी है जो मैंने आपको पहले बताई थी तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। यहाँ पर देखिएगा, the scientific invention began after the industry revolution of, तो ये इसका आंसर हो जाएगा सत्रह सौ नवासी। इसकी जो मेन पेपर की पीडीएफ मैं आपको दूंगा, इस आंसर आंसर है तो आंसर आंसर देख लीजिएगा आप, ठीक है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, the cabin for the pilot is called, तो इसका हो जाएगा कॉकपिट। सी आंसर इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, an aeroplane has an engine that is work by, तो ये हो जाएगा अब पेट्रोल, ठीक है। लास्ट आपका ये पेट्रोल हो जाएगा। या चौथा है, which of the following is the fastest fast fastest mean of transport, तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा डी एरोप्लेन, ठीक है। सभी क्वेश्चन के आंसर यहाँ पर दे दिए जा रहे हैं बच्चों, जितने भी क्वेश्चंस बता रहा हूँ आपके हाफ ईयरली में पूछे जाएंगे, तो एक ही क्वेश्चन को अच्छी तरीके से कर लीजिएगा। We are living in the, तो यह आप हो जाएगा इसका D option, age of science, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, रीड द पैसेज केयरफुली, यानी कि एक पैसेज दिया गया होगा, वो पैसेज की पीडीएफ यानी कि जो रियल पेपर की पीडीएफ है वो आपको कहाँ मिलेगी, वो आपको मिलेगी WhatsApp चैनल पर, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। वहाँ से आकर आप जो पीडीएफ है मेन कंटेंट वाला वो देख पाएंगे। यहाँ पर मैं आपको आंसर आंसर बता रहा हूँ, ठीक है। देखिएगा ये पहले का आंसर हो जाएगा where did Marie earn her masters degree from, ठीक है। दूसरे का हो जाएगा E a university of Warsaw, ठीक है। तो इस तरीके से देखिएगा ये आपको क्वेश्चन दिया गया है, इसका आंसर हो जाएगा ए यूनिवर्सिटी ऑफ वार्सो, ठीक है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, what was Maria's father, तो ये हो जाएगा ए प्रोफेसर, ठीक है, ए प्रोफेसर इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया, Maria left Poland and travelled for France to enter the सॉर वॉर्न, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बॉडली, ठीक है। इस तरीके से सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर इसका आंसर दिया गया है फिजिक्स, ठीक है, P H Y S I C S, physics इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया write the noun from the word discover, तो डिस्कवर का नाउन यहाँ पर पूछा है तो डिस्कवरी इसका हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया था फॉलोइंग पैसेज, यानी कि आपको एक नोट बनाना है, एक पैसेज दिया गया है, मैंने पहले ही आपको कई बार बता दिया है कि उसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी, जो मेन कंटेंट यानी मेन पेपर है, इस पेपर में मैंने सिर्फ आपको आंसर आंसर बताए। तो पहला का आपका टाइटल हो जाएगा, इसका टाइटल हो जाएगा, देखिए द सुबेट द यहाँ पर title is title for the passage will be vagues as it has complete information, ठीक, इस तरीके से आपको करना होगा। क्वेश्चन नंबर चार में आपको एप्लीकेशन दिया है, एप्लीकेशन आया था आपके application for school leaving certificate, तो स्कूल स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट को यहाँ पर आप देख लीजिएगा बच्चों, ठीक है, चलिएगा। तो यहाँ पर दिएगा to the principal government girls high secondary school, date यहाँ पर लिखना है, इस तरीके से आप इस एप्लीकेशन को लिख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको, आपको निबंध लिखना है किस पर, यहाँ पर एन फेस्टिवल, तो यहाँ पर देखिएगा आपको पचास से सौ वर्ड में लिखना है, तो ये आपका सामने दिखाई दे रहा है, यहाँ से आप नोट कर लीजिएगा, ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, एक भी क्वेश्चन आपको छोड़ना नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फिल इन द ब्लैंक है, क्वेश्चन नंबर सात, तो यहाँ पर देखिएगा इसमें क्या आपको करना है। यहाँ पर देखिएगा the sunrise in the east, तो आपका क्या हो जाएगा इसमें द भरा जाएगा, ठीक है, the. I did did not buy any mangoes, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, या क्या हो जाएगा एनी, इसका राइट आंसर क्या है उसमें एनी। हमने इसमें आंसर आपको लिखे हुए हैं, तो देखिएगा इसमें हो जाएगा एन आंसर, ठीक है। We want to watch the movie yesterday, तो ये वेंट तो हो जाएगा वेंट, ठीक। There is not much water in the pool, तो इसका मच इसका राइट आंसर हो जाएगा इसका मच, ठीक है। क्योंकि इसमें देखिए आप सोच रहे हो कि सर ये इसमें भी है इसमें भी है, तो मैंने कहा इसमें पहले से ऑलरेडी ये आंसर लिख रखे हैं, तो इसलिए आपको डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। They have complete their work, तो क्या हो जाएगा हैव हो जाएगा कंप्लीट वर्क, ठीक है। चलिए अब do as direct देख लेते हैं। Do as direct के यहाँ पर देखिए your pen change give you, तो आपको ये सेंटेंस बनाना रीअरेंज करना है, तो इसका हो जाएगा can you give me your pen, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया बच्चों को, क्वेश्चन नंबर दूसरा है he worked very hard he could not pass the exam, combine the sentence using the what, what का हमें यूज करके एक सेंटेंस को बनाना है। दिया गया है कि ही वर्क वेरी हार्ड, यहाँ पर देखिएगा what he could not pass their exam, तो इस तरीके से आप देख लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया क्वेश्चन नंबर तीन, Ankit played hockey change into the present indefinite, यानी कि वर्तमान काल में हमें ये बनाना है। ये प्लेड आपको पता है कि पास्ट इंडेफिनिट का होता है, तो हमें क्या करना है, अंकित प्लेज यानी कि यहाँ पर प्लेज हॉकी हो जाएगा, ये प्रेजेंट इंडेफिनिट वर्तमान काल का हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है रोहन स्पीक इंग्लिश, तो change the sentence into negative करना है, ठीक है। तो इसका आंसर आपको करना है Rohan does not speak English, ठीक है, Rohan does not speak English इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, they walk in the dark, change the sentence into past continuous tense, तो इसका क्या हो जाएगा बच्चों, दे वर वॉकिंग in the dark. तो इस तरीके से इसका भी आपको आंसर लिखना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यहाँ पर देखिएगा छठ छठवां है Ajay is ill, he has not come to school today, combine the sentence using so. तो सो का प्रयोग करके इस सेंटेंस को बनाना है। तो Ajay is ill so he has not come to school today. तो इस तरीके से इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर 9 दिया गया answer the following question, only answer यहाँ पर लिखना है, ठीक है। तो where did Tommy find the book, तो इसका हो जाएगा इन हिज हाउस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, we can make friend with find if we are, तो इसका हो जाएगा स्ट्रॉन्ग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, what did the grandmother give to Kezia when she was sewing, तो इसका आंसर हो जाएगा ए क्लीन हैंकी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, who is the author of the lesson my childhood, तो चाइल्डहुड के लेखक कौन है, ये हैं ए पी जे अब्दुल कलाम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया what did Evelyn want to the spread through her music, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा message of love peace and the happiness. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया what is the bliss for the poet in the poem rain Q cons, तो इसका आंसर हो जाएगा lying on the bed in the joyful. तो बच्चों इस तरीके से हमने आज के जो आपका हाफ ईयरली पेपर उसके सॉल्यूशन बताए हैं। आपको इसमें अभी क्वेश्चन से बचे हैं, क्वेश्चन बचे हैं तो आपको किस तरीके से देखना है, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, लिंक से आपको WhatsApp चैनल या फिर टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना है, वहाँ पर हम मेन पीडीएफ आपको सेंड कर देंगे, ठीक है। तो वहाँ से आप सभी क्वेश्चन याद कर लीजिएगा, ठीक है। अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।